दोस्तों, जैसे कि आप सभी ने वीडियो के थंबनेल और टाइटल देख करके आप समझ गए होंगे दोस्तों, आज हम किस टॉपिक पर बात करने वाले हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं दोस्तों कि अगर आपको google pay के अंदर बैंक अकाउंट जोड़ने में किसी प्रकार का अगर कोई आपको दिक्कत आ रही है दोस्तों, तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने यहाँ पर एक बैंक अकाउंट को लिंक करके रखा हुआ है, दूसरा बैंक अकाउंट को जैसे मैं जोड़ने के लिए जा रहा हूँ तो यहाँ पर मुझे काफ़ी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। आपको यहाँ पर दोस्तों इस तरीके का प्रॉब्लम आपको देखने को मिल रहा होगा या आपको कुछ भी दिक्कत आपको देखने को हो सकती है, ठीक है। ऐसा नहीं है दोस्तों कि यहाँ पर आपको एक ही प्रॉब्लम हो सकती है, आपको यहाँ पर दोस्तों कुछ भी प्रॉब्लम हो सकता है जो बैंक अकाउंट आपको लिंक करने में प्रॉब्लम आ रही है। तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस में आपको दिखाने वाला हूँ लाइव में आपको करके कि किस तरीके से आखिर आप लोग google pay में अपना एक बैंक अकाउंट जोड़ सकते हैं। अगर आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है दोस्तों तो आप उस प्रॉब्लम को किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, जो मैं आपको इस वीडियो में आपको लाइव करके दिखाने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों कि वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखें। अगर वीडियो आप सभी को अच्छा लगता है दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना अगर अभी तक आप लोगों ने नहीं किया हो तो। अब मैंने ये क्या हुआ दोस्तों कि मैंने काफ़ी यूट्यूब पर वीडियो देखे, इस टॉपिक में वीडियो बने हुए हैं दोस्तों। हर लोगों का अलग अलग ओपिनियन यहाँ पर बताया गया है कि आपको इस तरीके से करना होगा, आपको उसके बाद बैंक अकाउंट लिंक हो जाएगा, आपको यहाँ पर जाना होगा, वहाँ पर जाना होगा, ब्रांच जाना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आपका मोबाइल नंबर के बैंक अकाउंट के साथ अगर मोबाइल नंबर लिंक है तो मैं आपको गारंटी देता हूँ दोस्तों कि आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। आप इस वीडियो को सिर्फ एक मिनट ध्यान से देखकर देखकर आप देख लीजिएगा, आपको यहाँ पर बिल्कुल भी दोस्तों कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है और आपका बैंक अकाउंट दोस्तों लिंक हो जाएगा बेहद ही आसानी से घर बैठे, वो भी दोस्तों सबसे आसान। तो चलिए मैं वीडियो को आगे मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या है प्रोसेस और कौन सा मैं तरीका आपको बताने वाला हूँ जिसके माध्यम से आपका बैंक अकाउंट लिंक हो जाएगा और आपको प्रॉब्लम्स देखने को नहीं होगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को जरा से स्किप मत करना, स्किप करके देखोगे मुझे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आप सभी परेशान होकर रह जाओगे, एक के बाद दूसरी वीडियो को देखते रह जाओगे और आपको यहाँ पर बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में google pay एप्लीकेशन का लिंक दिया हुआ दोस्तों, अगर आपके पास google pay एप्लीकेशन पहले से पड़ा हुआ है तो आपको उसे डिलीट कर देना है। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि मैं आपको जो यहाँ पर प्रॉब्लम, प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है दोस्तों google pay के अंदर, आप जैसे आओगे यहाँ पर, जैसे मैं कैंसिल करता हूँ और यहाँ पर मैं अनइंस्टॉल करने के लिए जाता हूँ तो यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ जाता है, तो यहाँ पर आपको अनइंस्टॉल कर देना है। जैसे कि यहाँ पर आपको अपडेट का ऑप्शन आएगा तो यहाँ से आपको दोस्तों अनइंस्टॉल कर देना है, देख सकते हैं अपडेट यहाँ से कर लेना है और यहाँ से अगर अनइंस्टॉल का ऑप्शन बोलेगा तो आपको अनइंस्टॉल कर लेना है। तो यहाँ पर चलिए मैं अपडेट कर लेता हूँ, आपको भी दोस्तों अपडेट कर लेना है और जो मैंने लिंक दिया है उसी से आपको करना है और आपको इसे डिलीट कर देना है। इससे क्या होगा दोस्तों कि आपको नए वर्जन के साथ दोस्तों ये आपका आ जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ पर कोई किसी प्रकार का दिक्कत आपको देखने को नहीं होगा दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो डाउनलोडिंग है वो स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पर इसे हम हंड्रेड परसेंट डाउनलोड होने देते हैं। उसके बाद आगे का प्रोसेस हम लाइव देखने वाले हैं कि किस तरीके से हमें बैंक अकाउंट जो जोड़ने में problem आ रही है उसे हम किस तरीके से जोड़ सकते हैं। तो यहाँ पर पहले इसे हम डाउनलोड होने देते हैं, आपको भी इसी तरीके से पहले डाउनलोड होने देना है, उसके बाद इसे जस्ट ओपन होने देंगे। फाइनली दोस्तों ओपन हो चुका है। जस्ट हम यहाँ पर क्या करेंगे, ओपन में क्लिक करेंगे और यहाँ से अपना मोबाइल नंबर डाल करके दोस्तों लॉगिन कर लेंगे। जैसे ही दोस्तों मोबाइल नंबर डाल के यहाँ पर हम लॉगिन करेंगे और वेरीफाई में क्लिक कर देंगे, आपके सामने फाइनली दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ चुका है। तो यहाँ पर चलिए हम इसे हटा देते हैं और यहाँ से मैं एक नया बैंक अकाउंट जोड़ूंगा दोस्तों, और जोड़ने के बाद इसे हम किस तरीके से जो प्रॉब्लम्स हमें देखने को आ रही है इसे हम दूर करेंगे। तो फाइनली दोस्तों अब यहाँ से आपको ध्यान देने वाली बात है, सबसे बड़ी बात, जैसे आप यहाँ पर आते हैं दोस्तों, आने के बाद आपको यहाँ पर एक प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, जहाँ पर जिसने आप ईमेल आईडी को सिलेक्ट किया उसी ईमेल आईडी का लोगो पे आपको क्लिक करना है। सिंपली से चलिए मैं क्लिक करता हूँ। अब जैसे ही दोस्तों यहाँ पर प्रोफाइल वाले ऑप्शंस पे आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने फाइनली दोस्तों इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना होगा, आपको एक सेटिंग्स का ऑप्शंस मिलेगा दोस्तों, आपको जस्ट सेटिंग वाले ऑप्शंस पे क्लिक करना है। सिर्फ ध्यान दीजिएगा, सेटिंग वाले ऑप्शंस पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट जोड़ना है किस तरीके से, मैं आपको यहाँ पर सारा चीज़ करके दिखा रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर ऊपर पर आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पर परमिशन इन्फो, आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आपका इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, थ्री डॉट पे क्लिक करना है एंड यहाँ पर आपको दोस्तों गेट हेल्प पे क्लिक करना है। और यहाँ से अगर आपको किसी प्रकार को अगर दिक्कत लगता है, जैसे कि आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर लगेगा, आपको यहाँ पर problem आ रही है, तो यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर ईमेल आईडी आपको देखने को मिल जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली से सेव करके बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको फिर से इधर आना है और यहाँ से दोस्तों एक ऑप्शन आपको शो कर देगा, देख सकते हैं यहाँ पर हमारी स्क्रीन पर बैंक अकाउंट। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा बैंक अकाउंट जो है यहाँ पर एरर हमें देखने को मिला है, इस पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर दोस्तों आपको क्या करना है, जस्ट आपको ऐड बैंक अकाउंट में क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों जो आपका बैंक अकाउंट होगा उसको आपको ऐड कर लेना है। तो हमारा एयरटेल पेमेंट बैंक है जो हमें प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे। चलिए, तो जैसे हम इस पर क्लिक किए दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने आपका इस तरीके का इंटरफेस आ जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर जो हमारा बैंक अकाउंट है ये इस तरीके का लिंक हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे लोगों का कहना है कि हमारा लिंक नहीं हो रहा है, हमें इस तरीके का प्रॉब्लम्स देखने को आ रहा है। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि अगर आपको बैंक अकाउंट लिंक करने में problem आ रही है तो मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है, आप ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को कि आपको अगर किसी प्रकार का अगर आपको दिक्कत आ रही है तो आपको यहाँ पर सिस्टम को क्लियर डाटा कर देना होगा। क्लियर डाटा करने के लिए आपको जस्ट क्या करना है, आपको कट करना है और यहाँ से दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे कि Google Pay एप्लीकेशन मेरा कहाँ पर है, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। उसके बाद दोस्तों वहाँ से आपको जा करके आपको क्लियर डाटा कर देना है। क्लियर डाटा करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर इस तरीके का मुझे मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों इन्फो में क्लिक करेंगे और यहाँ से दोस्तों आपको जा करके क्लियर डाटा कर देना है। सिस्टम यूज़ में जा करके क्लियर डाटा जैसे करोगे दोस्तों आपका जो Google Pay एप्लीकेशन जो है आप यहाँ से दोस्तों बेहद ही आसानी से दोस्तों मैनेज कर पाओगे और आपका बैंक अकाउंट यहाँ से जुड़ जाएगा। अब तो इस तरीके से आप लोग दोस्तों बैंक अकाउंट जोड़ सकते हैं, कोई भी problem आए तो। उम्मीद करते हैं वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो।